महाकाली मैं।
जय माता दी भक्तों। आज का जो वीडियो है ये उन सब भक्तों के लिए है जो अचानक आई हुई कोई विपत्ति से निस्तारण पाना चाहते हैं। ये जी हाँ, यानी कि अचानक कोई मुसीबत आपके पीछे आन पड़ी है और आपको उसका कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा, आप बहुत बुरी सिचुएशन में फंस चुके हो, बहुत ही मुसीबत में फंस चुके हो, या जीवन में सारी चीज़ें आपने करके देख ली पर किसी भी चीज़ से आपको अपनी परेशानी का हल नहीं मिल रहा है, कहीं से कोई भी निस्तारण नहीं मिल रहा है, जीवन में मतलब परेशानियां घेर के बैठी हैं, घर में बीमारी का वास है, घर में लड़ाई झगड़ा है, घर में एक आए दिन कोई ना कोई परेशानी हो रही है, कभी कोई एक्सीडेंट हो रहा है, कभी कोई बीमार हो रहा है, पैसा नहीं आ रहा है और पैसा जो पैसा है भी वो भी कहीं ना कहीं गलत चीज़ में लगता जा रहा है, नशे की आदत हो गई है, दिमाग मतलब पूरी तरीके से भ्रष्ट हो चुका है, मतलब इधर उधर लगने लगा है, गलत चीज़ों में दिमाग लग रहा है, विचार गलत आ रहे हैं। इन सभी चीज़ों का एक निवारण है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ वो उपाय शेयर कर रहा हूँ। ये महाकाली का एक महा उपाय है जिसे आप कर ले तो जीवन में आई हुई मुसीबत को उसी रात, जिस दिन रात को आप ये उपाय करेंगे उसी रात से आपको ये चमत्कार देखने को मिलेगा। अगर कोई भूत प्रेत है, कोई बाधा है, कोई किया कराया है, कोई तंत्र विद्या है, कोई कोई भी किसी ने कुछ चीज़ छोड़ दी है घर में, कोई चौकी छोड़ दी है, किसी ने कोई मुठ छोड़ दी है, कोई कोई गलत चीज़ छोड़ दी है घर पे, आए दिन घर पे इलेक्ट्रिक आपके बिजली के उपकरण ख़राब हो रहे हैं, कि आए दिन आपको घरों में बदबू फील हो रही है, बदबू आ रही है, या कोई शमशान की चीज़ दिख रही है घर के आसपास, किसी का भी कोई नकारात्मक ऊर्जा का सौर्य आपके घर में बढ़ता जा रहा है, आए दिन आपको कुछ ना कुछ गलत दिख रहा है, कुछ आत्मा का आवाज़ दिख रहा है, कभी कोई दिमाग आपका ख़राब हो रहा है, पागलों जैसा आप हो रहे हो, मरने का मन कर रहा है, सुसाइड करने का मन कर रहा है। ये सारी चीज़ें, सारी विपत्ति जो आपको घेर के बैठी है, इनका एकमात्र महा उपाय महाकाली का, मेरी माँ भद्रकाली का एक महा उपाय जो ये वीडियो के माध्यम से मैं आपको दे रहा हूँ, आप इसे ज़रूर ज़रूर कीजिए। अगर आप इस तरीके कोई भी सिचुएशन में फंस गए हो और आपको कोई भी इसका सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है, आपने आए आए दिन आपने चौकी दरबार में अपना माथा फोड़ लिया, अपनी जगह जगह दिखा दिया, कहीं से भी सब जगह से पैसा लूट लिया, तंत्र विद्या कर दी, मंत्र विद्या कर दी, साधना कर दी, सिद्धि कर दी, हवन करा दिए, सब कुछ करा दिया, पर अभी तक वह ज्यों का त्यों है। तो अब जो उपाय मैं आपको बताऊंगा, आप ध्यान से सुनिएगा, इसे ज़रूर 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 कीजिएगा। जिस विधि और विधान से मैं बता रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ, रात ही रात से आपको चमत्कार दिखने लग जाएगा। तो आप इसको ध्यान से सुनिए, समझ ना आने पर दो तीन बार सुनिए और इस क्रिया को कीजिए, इस विधि को कीजिए, आपका कार्य हो जाएगा, आपको समाधान मिल जाएगा।
ये जो उपाय है आपको शनिवार के दिन करना है, शाम के समय करना, रात के समय कर सकते हो आप, सात बजे के बाद कभी भी कर सकते हो। जैसे जैसे आपके घर में घर पे आना जाना लोगों का बंद हो जाता है, यानी कि किसी को जाना ना पड़े तो कोई रोक टोक ना हो, कोई हाई टोक ना हो, किसी कोई रोके ना आपको क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, क्योंकि महाकाली का उपाय होता है तो बिना रोके टोके वो तो बिल्कुल सफल होता है। तो इसमें आपको करना क्या है, शनिवार के दिन रात के समय आप महाकाली के मंदिर जाना है आपको, जहाँ महाकाली का एक साक्षात विराजमान मंदिर हो, शक्तिपीठ हो तो बहुत अच्छा है। अगर नहीं है तो महाकाली के किसी भी मंदिर में जाके शनिवार के दिन आपको दो कपूर, दो लौंग, दो बताशे और पान, पेड़ा, सफ़ेद मिठाई और दो लौकी और धूप दीप, सरसों के तेल से दिया जलाना है और दो लौकी का भोग लगाना है। और ये भोग लगा करके माँ से विनती करनी है, अपना जो भी आपकी विपत्ति में आप आन फंसे हो या घर पे जो भी दुविधा संकट आ गया है जिसका हल नहीं मिल रहा, उसके लिए आपको बोलना है। और साथ ही साथ आपको रात्रि सूक्त का पाठ करना है। ये आपको दुर्गा सप्तशती का ही एक अंश है जिसमें आपको दुर्गा सप्तशती के पाठ में मिल जाएगा। तो रात्रि सूक्त करके, ये रात्रि सूक्तम भी बोलते हैं इसे संस्कृत की भाषा में, तो उसके माध्यम से आपको ये पढ़ना है, ये पाठ करना है। ये छोटा होता है, जो पूरा दुर्गा सप्तशती का पाठ नहीं कर सकता उनके लिए रात्रि सूक्त का पाठ करना भी बिल्कुल उसी फल के बराबर है जैसे दुर्गा सप्तशती का पाठ होता है। तो ये आप पाठ ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद अपनी प्रार्थना बोल के सीधा घर आना है, आपको वापस कहीं बाहर नहीं जाना है उसके बाद। तो ये कार्य आप विधि विधान से कीजिएगा। देखिए मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, पहले दिन से ही आपको चमत्कार दिखने लग जाएगा, जो प्रॉब्लम है उसका अपने आप ही सॉल्यूशन हो जाएगा। तो ये कार्य आप एक ये ज़रूर कर लीजिए। और दूसरा उपाय एक और मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिसे हम आ, कहते हैं कि एक तरीके से चौकी की स्थापना होगी माँ की, आपको माँ को बुलावा दिया, माँ को विराजमान कराया। तो ये उपाय जो है, दूसरा उपाय, ये घर के हर संकट टालने के लिए है। तो इसको भी करेंगे तो रात ही रात में आपको चमत्कार दिखने लग जाएगा, क्योंकि माँ का आह्वान करेंगे आप इस उपाय से। इसमें करना क्या है आपको, ये उन लोगों के लिए भी ये उपाय है जो लोग कहते हैं कि हमें रात में कुछ ना कुछ ऐसा दिखता है, कोई साया सा दिखता है, या घर पे लगता है कोई बुरी आत्मा है, कोई बुरा साया है, कोई तांत्रिक क्रिया करिए, कोई कुछ गलत चीज़ों का आपको एहसास होता है बार बार, आपके आगे पीछे लगता है कोई जा रहा है, चल रहा है, साथ में है, रात में कोई आपका दबाव डालता है छाती पे, या कुछ भी इस तरीके का एहसास होता है, या घर पे कोई नकारात्मक ऊर्जा का भी एहसास होता है, मरने मारने के ख्याल आ रहे हैं, लड़ाई झगड़े का कुछ भी ऐसा आपको दृश्य दिखता है, सपने बुरे आ रहे हैं, गंदे सपने आ रहे हैं, तो आप ये कार्य कीजिए, आपको गारंटी दे रहा हूँ पहली ही रात से आपको फ़र्क दिख जाएगा। दूसरी बार आपको करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। करना ये है कि लोटे में जल भर के और उसके ऊपर एक पात्र रख के मिट्टी का, उसमें घी का दीपक जलाओ और घी के दीपक के साथ दो अगरबत्ती जलाओ और माँ काली का आह्वान करो। माँ काली को याद करते हुए विनती करो, जो भी परेशानी वो बोल दो। पहली रात माँ काली आके सारी जो भी तंत्र मंत्र विद्या, जो भी बुरी चीज़ें कोई किया कराया, कुछ भी होगा, सब काट के निकाल देगी, नष्ट कर देगी माँ। तो ये चीज़ आप कर लो, ये दो महा उपाय आप कर लो जीवन में और कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी, क्योंकि माँ भद्रकाली का चमत्कार हर कोई जानता है और इस कलयुग की जीवित शक्ति है वो, जो सारे लोगों के कार्य बनाती भी हैं और बिगाड़ती भी हैं। तो ज़रूर कीजिएगा आप ये कार्य, माँ काली आप पे कृपा करेगी। बाकी आपको अगर ये कोई भी चीज़ में दिक्कत है, ये उपाय समझ नहीं आया, दो तीन बार इसे ध्यान से सुनिए, आपको समझ आएगा। दूसरा आप ये कर सकते हैं कि अगर कोई भी और चीज़ का संकट है, कोई परेशानी है जिसका हल नहीं मिल रहा है, चाहे वो संतान के लिए हो, चाहे वो शादी के लिए हो, चाहे पढ़ाई के लिए हो, कोई नौकरी के लिए हो, कोई किया कराया, कोई भी कष्ट हो, कोई तंत्र विद्या, कोई बाधा हो, भूत प्रेत हो, कुछ भी हो, तो आप, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना Instagram का प्रोफाइल में लिंक दिया है, आप उसके माध्यम से मुझसे संपर्क कर सकते हैं। और बाकी मैं सभी लोगों के लिए यही प्रार्थना करता हूँ कि माता रानी, माँ भगवती, माँ डाटकाली आप सभी लोगों पे कृपा बनाए रखें, अन्न के भंडारे भरे, जो भी सच्चे मन से सच्चे दिल से इस दरबार में जुड़े उन सभी की मनोकामनाएं पूरी हों। जय माता दी, जय माँ डाटकाली।